सायल तानाचेत्र के ग्राम पंचायद बरू की आचारखपुर गाउं में ग्राम प्रधान राम विलास ने ग्रामिरों के सयोग से श्रीमत कथा भागवत का सुभारं दिनाग 8 फरवरी 2020 को कराया था भागवत सुरू होने के दूसरे दिन गाउं के ही एक वेक्ति राजू पत्र राम शहाय जो किस सराप के इनलशे में भागवत सुनने आया और लोगों को बताया कि यह भागवत हम नहीं होने देंगे एवं आज रात करीब तीन बज़े प्रदान राम विलास एवं ग्रामेडों के बताने अनुसार अच्छानकपुर गाउं के निवासी राजी उर्फ उवरन सिंग निस्रीमन भागवत कथा के सिंगाशन को आग के हावाले कर दिया कथा आयूजख राम विलास प्रदान ने बताया कि हमने डायल 112 पर भी कॉल किया और ठाना सायल को भी अबकत कराया लेकिन अभी तक कोई कारवाई नहीं हुई और यह से जिरा समवादा था इसके यादव की रिपोर्ट पर भागवान की बातारी नहीं है अच्छा यह कब बात बोली थी कवार्ण नाव जेक्ट है अच्छा क्या वो दारू भी पीते हैं तो आप लोगों की क्या उम्मीद है कि आखिर किसने लगाई होगी आप अच्छा यह का यहाँ पर भागवद है अच्छा यहाँ पर बैठी है आपकी स्वायम की और समाच की है पर मिशन का गाई है कों से परमिशन लिया था और और सीओसाथ नोग तो अच्छा यह जो आग लगी है इसमें आप क्या कह आना चाहिए जाना जो लड़का जारू पीका ये करी यह नहीं पत्मीजी को मैं तीन सदों में फजी के घरवाले फशाद के वह यह पिछली साल जो मर गई थेक भई मैं फशाद यह तो आग किसने लगाई कोई पता चला आपको गाजू और पर वो आइब राग कहां के निवास ही है यह ब खाना कौंसा लगता है तुमारा जाइला